हाय फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। आप सभी का हार्दिक स्वागत है मेरे इस YouTube channel Nursing Challengers में। मैं आपका दोस्त Subhash Choudhary आज फिर एक नए टॉपिक की बात करेंगे जिसका नाम है restraint. आज बहुत ही अच्छा लोगो लग रहा होगा आपको, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको लोगो कैसा लगा। ये लोगो मेरे फ्रेंड मिस्टर मनीष कुमार ने तैयार किया है, बहुत ही अच्छा लोगो बनाया है। Thank you mister Manish Kumar. चलिए आज देखेंगे restraint. सबसे पहले इसमें डेफिनेशंस देखेंगे, इसके पर्पस देखेंगे, पॉलिसीज देखेंगे, टाइप्स देखेंगे। आपको इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी बता दूंगा, लेकिन आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर करें। सबसे पहले है restraint. डेफिनेशन है restrict the all activity of patient for prevent injury. Patient की सभी एक्टिविटी को रेस्ट्रिक्ट करते हैं ताकि इंजरी से बचा जा सके। नेक्स्ट है पर्पज, इमोबिलाइज द पेशेंट, यानी पेशेंट को इमोबिलाइज करने के लिए restraint यूज लेते हैं। नेक्स्ट है डायग्नोस्टिक पर्पज। कुछ डायग्नोस्टिक पर्पज होते हैं जिनमें हम restraint यूज लेते हैं। एग्जाम्पल है एल्पिन इन्फेंट, जो इन्फेंट है उसमें अगर लंबर पंक्चर कर रहे हैं तो restraint यूज में लेते हैं। नेक्स्ट है stitches on face and neck in child. जब भी किसी बच्चे के नेक और फेस पर स्टिचेज लगे हुए हैं तो उसमें भी restraint यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है पॉलिसीज ऑफ restraint. फर्स्ट है doctor order are necessary for restraint, यानी डॉक्टर का ऑर्डर है वो ज़रूरी होता है restraint के लिए। नेक्स्ट है टेक कंसेंट फ्रॉम पेशेंट और अटेंडर, यानी कि आपको सबसे पहले कंसेंट लेना है पेशेंट से और उसके अटेंडर से। नेक्स्ट है डॉक्टर ऑर्डर और consent only valid for twenty four hours, यानी कि जो डॉक्टर ने ऑर्डर दिया है और जो कंसेंट लिया है वो चौबीस घंटे तक वैलिड होता है। नेक्स्ट है restraint continuous only for two hours, यानी कि आप restraint है वो कंटिन्यूस दो घंटे तक यूज़ कर सकते हैं वो। नेक्स्ट है during restraint observe the patient every thirty minute और check vital sign during restraint. Means जो आपने restraint यूज़ किया है वहाँ पर आपको प्रत्येक थर्टी मिनट में आपको ऑब्जर्व करना है, वाइटल साइन चेक करने हैं। वाइटल साइन में मेनली सर्कुलेशन चेक करना है, ब्लड प्रेशर और पल्स आपको चेक करनी है, हार्ट बीट यानी कि जो हार्ट रेट है वो आपको चेक करनी है। नेक्स्ट है Gap between the next restraint is thirty minute. जैसे आपने रिस्ट्रेन लगा रखा था, अब आपने थोड़ी देर के लिए हटा दिया है, तो आपको हटाने के बाद जब आप वापस लगाना चाहते हो तो आपको तीस मिनट तक वेट करना पड़ेगा। ठीक है, ये आपको पॉलिसीज याद रखनी है। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ रिस्ट्रेन। फर्स्ट है फिजिकल रिस्ट्रेन, नेक्स्ट है केमिकल रिस्ट्रेन, नेक्स्ट है एनवायरमेंटल रिस्ट्रेन। तीनों ही टाइप्स है, उनको हम अभी डिटेल में देख लेंगे। ये आपके सामने इमेजेस है टाइप्स ऑफ रिस्ट्रेन की। वैसे मैंने अलग अलग रिस्ट्रेन की इमेज इंक्लूड कर दी है लास्ट में। फर्स्ट है फिजिकल रिस्ट्रेंट। इसके अंदर फर्स्ट है mummy restraint. Restraint are shoulder to wrist by bandage, यानी कि शोल्डर से रिस्ट तक आपको बैंडेज के द्वारा रिस्ट्रेन करना है, उसे कहते हैं mummy restraint. Use IV therapy in neonate. यदि किसी नियोनेट में आईवी थेरेपी चल रही है तो उसमें मम्मी रिस्ट्रेंट यूज़ करते हैं ताकि वो अपने हाथों को हिला नहीं सके, अपनी बॉडी को हिला नहीं सके। नेक्स्ट है stitches on face, neck and head. यदि फेस, नेक और हेड पर स्टिचेज लगे हुए हैं किसी बच्चे में तो आपको मम्मी रिस्ट्रेंट यूज़ करना है, नहीं तो वो बार बार में उन स्टिचेज को खुजाएगा। नेक्स्ट है cleft lip and palate surgery. किसी बच्चे की क्लेफ्ट लिप और पैलेट की सर्जरी और की है तो मम्मी रिस्ट्रेंट यूज़ लेना है। नेक्स्ट है elbow restraint. Prevent the elbow flexion. जो एल्बो का फ्लेक्शन है उसको प्रिवेंट करने के लिए एल्बो रिस्ट्रेन यूज़ लिया जाता है। इंडिकेशंस है NG tube feeding in confuse patient. एक कंफ्यूज पेशेंट है जिसको एनजी ट्यूब फीडिंग दे रहे हो तो आपको एल्बो रिस्ट्रेन करना ज़रूरी है क्योंकि वो डिसलॉक कर सकता है एनजी ट्यूब को। Mentally ill patient, mentally ill patient है उनमें भी यूज़ किया जाता है क्योंकि वो पत्थर से किसी को मार सकते हैं, अपने आप में हार्मफुल भी हो सकते हैं वो, इसलिए उनमें यूज़ किया जाता है एल्बो रिस्ट्रेन। नेक्स्ट है ET tube, tracheostomy tube in mentally ill patient. कोई भी मेंटली इल पेस जो पेशेंट है उसके अंदर ईटी ट्यूब या ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब लगी हुई है तो उसमें भी एल्बो रिस्ट्रेंट यूज़ में लिया जाता है क्योंकि वो डिसलॉक कर सकता है, तो डिसलॉक से प्रिवेंट करने के लिए एल्बो रिस्ट्रेंट यूज़ लिया जाता है। नेक्स्ट है jacket restraint. Patient prevent fall from bed, यानी कि जो पेशेंट है उसको बेड से गिरने से बचाने के लिए जैकेट रिस्ट्रेन यूज़ लिया जाता है। नेक्स्ट है wrist restraint.
प्रिवेंट रिमूव कैनुला, यानी जो कैनुला लगा हुआ है उसको रिमूव करने से बचाने के लिए रिस्ट रिस्ट्रेन यूज़ लिया जाता है। सेकंड है chemical restraint, induce the sleep by opioids, example morphine sulphate, यानी कि ओपियोइड्स देके किसी पेशेंट को स्लीप प्रोड्यूस करवाना या इंड्यूस करवाना, उसे बोलते हैं केमिकल रिस्ट्रेन। एग्जाम्पल है मॉर्फिन सल्फेट, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है मॉर्फिन सल्फेट देके।
तो ये सेडेशन कॉज करता है, जिससे पेशेंट है वो अपनी हाइपर एक्टिव या बिहेवियरल कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकता है, याद रखना। नेक्स्ट।
नेक्स्ट है environmental restraint, only use in the mentally ill patient. जो मेंटली इल पेशेंट होते हैं उनके अंदर ये मेनली यूज़ ली जाती है, ठीक है। इनको आइसोलेट करने के लिए मेनली ये यूज़ ली जाती है। नेक्स्ट आपको कुछ इमेजेस है जो मैं दिखा देता हूँ। फर्स्ट है मम्मी रिस्टेंट, आप देखते रहना। फर्स्ट है मम्मी रिस्टेंट। नेक्स्ट है एल्बो रिस्टेंट, आपको दिखाई दे रहा होगा बच्चे के एल्बोज रिस्टेंट लगी हुई है। नेक्स्ट है रिस्ट रिस्टेंट, जो आपको दिखाई दे रही है रिस्ट पे। नेक्स्ट है मिटन या फिंगर्स रिस्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप अच्छे से इमेज को देखना। नेक्स्ट है एब्डोमिनल रिस्टेंट, ये मैंने पढ़ाया नहीं है लेकिन मैं बता देता हूँ। जैकेट रिस्टेंट पढ़ा दिया है, फिर भी क्या है कि इमेज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं आजकल, इसलिए मैंने ये डाल दिए इमेज वगैरह। कॉम्प्लिकेशन देखते हैं इसके। प्रेशर अल्सर होने के चांसेज होते हैं, स्किन ट्रॉमा बिल्कुल होने के चांसेज है, कन्फ्यूजन, पेशेंट कन्फ्यूजन हो सकता है, पेशेंट में कन्फ्यूजन हो सकता है, फियर, पेशेंट बिल्कुल डर जाएगा जब उसको रिस्टेन करोगे। नेक्स्ट है फिजिकल डिस्कम्फर्ट, फिजिकली डिस्कम्फर्ट रहेगा जो पेशेंट है उसको, जो नॉर्मल रेंज ऑफ मोशन है वो डिस्टर्ब होगा, उसकी वजह से वो फिजिकली डिस्कम्फर्ट रहेगा। नेक्स्ट है ऑब्स्ट्रक्टेड और रेस्ट्रिक्ट सर्कुलेशन, यानी कि जो सर्कुलेशन है आपने जहाँ पर रिस्टेन यूज़ किया है वहाँ पर सर्कुलेशन रेस्ट्रिक्ट हो गया, रुक जाएगा या फिर ऑब्स्ट्रक्टेड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एक क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको बताना है इसका आंसर, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको नहीं आता है तो मैं आपको अगले टॉपिक में ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। तब तक आप मेरे साथ बने रहने के लिए मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपको अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। साथ ही साथ ही घर पर रहे, सेफ रहे और कंटिन्यूस अपनी स्टडी करते रहे। फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ। आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर पूछे अगर आपको कहीं भी समझ में नहीं आता है तो मैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ वो टॉपिक बता दूंगा या फिर स्पेसिफिक बता दूंगा अलग से, ठीक है। Thank you for watching, please like, share and subscribe. फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ।
से करेंगे सबका स्वागत।